दुनिया का सबसे बड़ा कमर्शियल व्हीकल निर्माता डैमलर इंडिया में BharatBenz के नाम से काम करता है और आज हम इसी BharatBenz की 2823 BS6 की बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Tejinder TrucksBuses.com की तरफ से और आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये एक 10 चक्का वाहन है जो कि आता है BharatBenz के नए ATS यानी कि आफ्टर treatment system के साथ। ये 10 चक्का गाड़ी आती है 28 टन के GMV के साथ। इसमें आपको 24 फीट, 28 फीट, 31 फीट और 32 फीट की लोडिंग स्पैन मिल जाती है। जैसा कि आप देख ही चुके हैं, BharatBenz ने इस truck को एक फ्लैट फ्रंट डिजाइन दिया है। इसमें आपको ड्यूल चैम्बर हेडलैम्प के अलावा डे टाइम रनिंग लैम्प भी मिल जाएंगे और साथ ही साथ मिलेंगे टर्न इंडिकेटर्स। ये truck आता है BharatBenz के OM nine two six सात हज़ार दो सौ सी सी के six cylinder inline BS6 diesel engine के साथ। ये इंजन इस truck को 240 हॉर्स पावर की ताकत और 850 न्यूटन मीटर की टॉर्क प्रदान करता है। ये truck आता है six speed manual synchromesh gearbox के साथ, जो इसे प्रदान करते हैं तेईस दशमलव पचास परसेंट की ग्रेडेबिलिटी। इस truck में लगा हुआ ATS system यानी कि आफ्टर treatment system 80 से भी ज़्यादा पार्ट से बना हुआ है। इससे ATS system की सर्विस बहुत आसानी से की जा सकती है और अगर कोई भी पार्ट खराब होता है तो उसको इंडिविजुअली चेंज किया जा सकता है। इस truck के सस्पेंशन सिस्टम की बात करें तो आगे आपको मिलेंगे पैराबोलिक टाइप लीफ स्प्रिंग्स जो कि आते हैं दो हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर्स के साथ और रियर में आपको सेमी इलिप्टिकल लीफ स्प्रिंग्स मिल जाएंगे। एंटी रोल बार फ्रंट में स्टैंडर्ड मिल जाएंगे। ये truck छह बाय दो की एक्सल कॉन्फ़िगरेशन के साथ आता है, जिसमें आगे सिंगल टायर एक्सल है, दूसरा डबल टायर ड्राइव एक्सल है जो कि मेन एक्सल है और तीसरा एक डबल टायर डमी एक्सल है। इस truck का रियल एक्सल रेशियो 5.875 is to one का है। इस truck के service brake dual line ABS के साथ आते हैं और पार्किंग ब्रेक्स हैंड ऑपरेटेड हैं। इस truck में 380 लीटर का फ्यूल टैंक है और 60 लीटर का एड ब्लू टैंक है। इस truck में दो बैटरीज लगी आती हैं जो इसे देती हैं 24 वोल्ट की वोल्टेज और 120 एएच की बैटरी कैपेसिटी। इस truck में आपको मिल जाते हैं तीन व्हील बेस के ऑप्शन। इस truck में आपको 226 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस भी मिल जाएगा जो कि काफी अच्छा है। बाकी के डायमेंशंस आपकी स्क्रीन पे दिए गए हैं। इस truck में आपको 295 बाय 90 आर ट्वेंटी के रेडियल टायर्स मिल जाएंगे और 295 बाय 80 आर 22.5 के ट्यूबलेस टायर्स मिल जाएंगे। इस truck के व्हील बेस के साथ साथ इसका टर्निंग डायामीटर भी बदलता है। इसमें आपको 18.7, 21.6 और 22.5 मीटर का टर्निंग डायामीटर मिल जाता है। इंजन की सफाई, रिपेयर या उसकी सर्विस के लिए इसके केबिन को टिल्ट करना भी बहुत ही आसान है।
आइए एक नज़र मारते हैं इस truck के ड्राइवर केबिन पे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, डुअल टोन में इसका डैशबोर्ड आता है। बहुत ही सिंपल सा और बहुत ही नॉर्मल डैशबोर्ड है। ड्राइवर ओवरहेड में आपको म्यूजिक सिस्टम, साथ ही साथ दो स्पीकर्स और उसके साथ कुछ सामान रखने की जगह भी मिल जाती है। BharatBenz ने इस truck में दिया है एक डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो कि काफ़ी कलरफुल है और आता है गियर शिफ्ट इंडिकेटर्स के साथ। इसका स्टीयरिंग व्हील टिल्टेबल और टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट्स के साथ आता है, यानी कि आप उसको आगे पीछे और ऊपर नीचे भी कर सकते हैं। इस truck में six way adjustable driver seat दी गई है, जिससे आप आगे पीछे, ऊपर नीचे और रिक्लाइन भी आप उसकी एडजस्ट कर सकते हैं। ड्राइवर और को ड्राइवर सीट के पीछे एक स्लीपर दिया गया है जो कि करीबन छः फुट की लेंथ का है और बहुत ही आरामदेह है। इस truck का रिवर्स पार्किंग कैमरा कनेक्टेड है एक छोटी सी स्क्रीन पे जो कि इसके डैशबोर्ड पे लगी हुई है और आपको काफ़ी क्लियर पिक्चर दे देती है कि आपकी truck के पीछे क्या है। इस truck का प्राइस तीस लाख अठतीस हज़ार से शुरू होके इकतीस लाख सैंतालीस हज़ार तक है। आप इस truck से साढ़े तीन से साढ़े चार किलोमीटर प्रति लीटर की Mileage उम्मीद कर सकते हैं, जो निर्भर करेगी गाड़ी में लोड, रोड कंडीशंस और ड्राइवर के चलाने के ऊपर। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।